अब देवताओं की पूजा के बारे में श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्रीकृष्ण क्या कहते हैं वो मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। सातवें अध्याय में भगवान श्रीकृष्ण ने इसका वर्णन किया है। तो इसके बाद में Swami Vivekananda जी ने फिर घर में जितने भी भगवान और ईश्वर के आदि फोटो आदि थे उन सबको लिया और वे गंगा में ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम। दोस्तों, पिछले चार पाँच दिनों से मैंने Kantara Film के बारे में सोशल मीडिया पर कुछ कमेंट्स पढ़े, मेरे पास कुछ प्रश्न भी आए कि क्या Kantara Film अंधविश्वास को बढ़ावा देती है, या इससे ही मिलते जुलते कुछ कमेंट्स वगैरह मैंने सोशल मीडिया पर पढ़े। तो मुझे लगा कि इस पर बात करना बहुत आवश्यक है। और केवल Kantara Film ही नहीं, तो जिस विषय के बारे में अभी आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं उसके माध्यम से आपको और भी बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें पता चलेंगी। आगे मैं आ, कुछ कथाएं, कुछ कहानियां भी मैं आपको बताने वाला हूं। Swami Vivekananda जी के मन में भी इसी प्रकार का एक प्रश्न, जब वे आत्मज्ञान के, तत्वज्ञान के मार्ग पर चल रहे थे, ज्ञान मार्ग पर, तब उनके मन में भी ऐसे ही कुछ प्रश्न उत्पन्न हुए थे। तो उस पर रामकृष्ण परमहंस जी जो उनके गुरुदेव थे, उन्होंने क्या उत्तर दिया था, या भगवान श्रीकृष्ण ने श्रीमद् भगवद गीता में Devtaon की पूजा के बारे में या फिर भगवान की, ईश्वर की पूजा के बारे में क्या कहा है, ऐसी बहुत सारी बातें मैं आज आप मैं इस वीडियो में आज आपको बताने वाला हूं। तो मैं आप सबसे हाथ जोड़कर प्रार्थना करूंगा कि प्लीज़ आप इस वीडियो को अंत तक पूरा अवश्य देखना और इसे Like और Share ज़रूर करना। तो देखिए, जब मैंने Kantara Film का ट्रेलर Review किया था, उसके बाद में जब मैंने मूवी Review भी किया था, उन दोनों ही वीडियोस में मैंने हमारे गांव में मैंने जो बिल्कुल इससे मिलता जुलता कल्चर जो देखा हुआ है, वाघ्या मुरली, उनके द्वारा जो जागरण गोंधल किया जाता है, भगवान शिव जी के अवतार खंडोबा, भगवान मल्हारी मार्तंड खंडोबा जिन्हें कहा जाता है, उनकी ही आराधना की एक पद्धति हम उसको कह सकते हैं। आ, तो उसके मैंने कुछ वीडियोस हमारे उन दोनों ही वीडियो में Review और ट्रेलर Review में मैंने दिखाए थे। और आ, ऐसी जो कुछ भी जागरण गोंधल या अलग अलग जो ऐसी परंपराएं, पूजा पूजा पद्धतियाँ आदि होती है, उनमें जो देवता होते हैं या फिर जो देवी होती है उनका शरीर में आना, फिर लोग उनसे प्रश्न पूछते हैं, ये आपने भी अपने अपने गांव में मैंने भी देखा हुआ है, आपने भी अपने अपने गांव में देखा होगा। और जो ग्राम देवता होते हैं, आप भारत में अलग अलग गांव में चले जाइए तो ग्राम देवता की जो पूजा होती है अलग अलग गांव में अलग अलग पद्धतियाँ होती है, पर यह सभी जगह पर होता है। ग्राम देवता हो, कुल देवता हो, उपदेवता हो, या जो दैव हो, या Kantara Film में जो Panjurli और Guliga जो दैव है वे भगवान शिव जी के गण हैं। जितना मुझे पढ़ने को मिला उसके आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ, भगवान शिव जी के वे गण हैं और उनकी पूजा की जाती है।
और ऐसे और भी कई सारे उदाहरण हमें मिल सकते हैं, जैसे कि वीरभद्र जी, जो भगवान शिव जी के एक अवतार भी जिन्हें कहा जाता है और प्रमुख गण भी कहा जाता है भगवान शिव जी का, उनकी भी पूजा होती है। तो दैव, देवता, ग्राम देवता, उपदेवता, कुल देवता, कुल देवी या भगवान शिव जी के जो गण होते हैं, इन सब की जो पूजा पद्धतियों से जुड़ी हुई अलग अलग परंपराएं हैं वो आपको भारत के अलग अलग क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। और देवताओं की जो पूजा होती है वो अलग होती है और भगवान और ईश्वर की जो पूजा होती है वो अलग होती है। भगवान ईश्वर यानी भगवान शिव जी, श्री हरि, भगवान विष्णु, उनके जो अलग अलग अवतार है, प्रभु श्री रामचंद्र जी, भगवान श्री Krishna, हनुमान जी या गणेश जी की जो हम पूजा करते हैं या माँ दुर्गा की, माँ काली की जो हम पूजा करते हैं, तो भगवान ईश्वर अलग होते हैं, देवता अलग होते हैं, गण अलग होते हैं, ग्राम देवता अलग होते हैं, उपदेवता अलग होते हैं, कुल देवता अलग होते हैं। तो अब हमारी भारतीय भाषा में तो इनके लिए अलग अलग शब्द है, पर अंग्रेजी में एक ही शब्द है लॉर्ड या ज़्यादा से ज़्यादा गॉड, ये एक दो शब्द हमें देखने को मिलते हैं। इस कारण से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि अंग्रेजी में इतने सारे अलग अलग शब्द हमें देखने को नहीं मिलते हैं, पर ये सब अलग अलग है। इनसे जुड़ी हुई जो पूजा पद्धतियाँ हैं, परंपराएं हैं, वो भी हमें भारत के सभी क्षेत्रों में, सभी जगहों पर, सभी गाँव में देखने को मिलती है। और ये जो भी पूजा पद्धतियाँ हैं, परंपराएँ हैं, चाहे वो पूजा पाठ आदि हो, कर्मकांड हो या परंपराएं आदि हो, इन सब का अपना अपना एक अलग महत्व होता है। देवताओं की पूजा जिस भौतिक इच्छा के साथ में हम करते हैं वो भौतिक इच्छाएं भी, भी वे हमारी पूर्ण करते हैं। या भगवान और ईश्वर की जब हम पूजा करते हैं तो वे हमें अलौकिक ज्ञान, आत्मज्ञान वे हमें देते हैं, या उस आत्मज्ञान अलौकिक ज्ञान के मार्ग पर चलने के लिए वे हमें संतों के पास जाने की सद्बुद्धि देते हैं। तो ये जो भी कर्मकांड, पूजा पाठ आदि होते हैं, इन सब का अपना अपना एक अलग महत्व है। हालांकि आध्यात्मिक मार्ग में जो कर्मकांड होता है, पूजा पाठ आदि होते हैं, उन्हें पहली सीढ़ी कहा जाता है, बिल्कुल पहली सीढ़ी। उसके बाद में फिर तीर्थाटन आदि होता है, उसके बाद में फिर ईश्वर की भक्ति, भगवान की भक्ति, भक्ति के बाद में आप जो साधना मार्ग करते हैं, भक्ति योग के मार्ग में भी अलग अलग सीढ़ियाँ होती है। भक्ति योग के मार्ग में सबसे पहले आप हाथों से ताली बजाते हुए, मुंह से जाप करते हुए कीर्तन आदि करते हैं। उसके बाद में धीरे धीरे आप मंत्र जाप करते हैं, फिर वो मंत्र जाप भी धीरे धीरे हृदय से अपने आप होने लगता है, अंदर से अपने आप वो मंत्र जाप, भगवान नाम जाप चलते रहता है। फिर जब भक्ति योग के मार्ग में आप आगे बढ़ते हैं तो ईश्वर अपने आप अंदर से हमें संतों के पास, आत्मज्ञानी संतों के पास जाने की प्रेरणा देते हैं। अब यहाँ पर भी देखिए, संत अलग होते हैं, कथावाचक अलग होते हैं, साधु अलग होते हैं, आचार्य अलग होते हैं, योगाचार्य अलग होते हैं। कई लोग कथावाचकों को भी संत कह देते हैं, उनको भी गुरु कह देते हैं। गुरु केवल जो अगर हमें आत्मज्ञान की इच्छा है, अध्यात्म के मार्ग में आगे बढ़ने की अगर हमें इच्छा है, तो ब्रह्मज्ञानी, आत्मज्ञानी, तत्ववेत्ता संतों को ही सदगुरु के रूप में, गुरु के रूप में उनके शरण में जाने के लिए कहा गया है। तो कथावाचक अलग होते हैं, योगाचार्य अलग होते हैं, आचार्य अलग होते हैं, जो योग सिखाते हैं वे अलग होते हैं, उन्हें संत नहीं कहा जाता। साधु जो होते हैं वे भी अलग है, उन्हें संत नहीं कहा जाता।
तो जैसे कि मैंने कहा अलग अलग सीढ़ियाँ अध्यात्म मार्ग की होती है। कर्मकांड, पूजा पाठ, इन्हें सबसे पहली सीढ़ी कहा गया है। उसके बाद में तीर्थाटन आता है, उसके बाद में धीरे धीरे भक्ति योग, भक्ति योग के मार्ग में भी अलग अलग सीढ़ियाँ होती है। फिर धीरे धीरे ईश्वर हमें ब्रह्मज्ञानी संतों के पास जाने की प्रेरणा देते हैं। फिर हमारी ज्ञान मार्ग के ज्ञान मार्ग पर चलने की जो यात्रा होती है वो शुरू होती है। ज्ञान मार्ग यानी वो जो सच्चित आनंद स्वरूप पर ब्रह्म परमात्मा है, जिस पर ब्रह्म परमात्मा से ही सारी सृष्टि को शक्ति या चेतना प्राप्त होती है, जहाँ से हमारी वृत्तियाँ उठती है, वो परब्रह्म परमात्मा स्वरूप मैं स्वयं हूँ। अहम ब्रह्मास्मि तत्वमसि अयम आत्म ब्रह्म प्रज्ञानम ब्रह्म, चार वेदों के जो चार महावाक्य हैं वे यही कहते हैं कि वो जो चैतन्य स्वरूप परमात्मा है वो हम स्वयं हैं। हम मतलब ये हाड़ मांस का शरीर नहीं, मन बुद्धि चित्त अहंकार नहीं, मन को मनन करने की, चित्त को चिंतन करने की, अहंकार हमारे मन में जो अहम की भावना होती है या जो बुद्धि को तर्क करने की शक्ति जहां से प्राप्त होती है, वो चैतन्य स्वरूप परमात्मा हम स्वयं हैं। जीव और शिव अलग नहीं है। वो आत्मज्ञान फिर उसे अध्यात्म मार्ग की सर्वोच्च स्थिति कहा जाता है। कैवल्य पद, मुक्ति, आत्म साक्षात्कार, आत्मज्ञान, वो उस स्थिति को सर्वोच्च हमारी संस्कृति में कहा गया है। अध्यात्म मार्ग की सर्वोच्च स्थिति उसे कहा गया है। पर ये जो पूरी अलग अलग सीढ़ियां मैंने आपको बताई, इसमें सभी सीढ़ियों का अपना अपना एक अलग महत्व है। हम किसी भी बात को नकार नहीं सकते। आपने देखा होगा कई सारे आपको भारत में ही अलग अलग ऐसे कई सारे सनातन संस्कृति के अंदर के ही संप्रदाय आपको मिल जाएंगे जो मूर्ति पूजा में बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते हुए पूरी तरीके से ज्ञान मार्ग पर ही विश्वास रखते हैं। परंतु देखिए, ज्ञान मार्ग सभी के लिए नहीं होता है, आत्मज्ञान का मार्ग सभी के लिए नहीं होता। अब जैसे अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही वो परब्रह्म परमात्मा स्वरूप हूँ, ये ज्ञान सबको हजम नहीं होता है। सबके लिए वो पात्रता, वो आत्म ज्ञान मार्ग पर चलने की सब में वो योग्यता नहीं होती है। इसी कारण से धीरे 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 अध्यात्म मार्ग में आगे चलने के लिए कहा गया है। इसको लेकर एक हमारे शास्त्रों में कथा आती है, मैंने बचपन में सुनी थी कि देव देव और दानव इनके बीच में युद्ध तो होते ही रहते हैं। एक बार देव और दानव दोनों ने ही आत्मज्ञान की महिमा सुनी कि भाई जो आत्मज्ञानी महापुरुष होते हैं वे तो इतने उस आत्मज्ञान की महिमा है कि ईश्वर भी ऐसे आत्मज्ञानी संतों के चरणों में बैठकर ज्ञान प्राप्त करते हैं। ईश्वर भी जब अवतार लेकर धरती पर आते हैं तो ऐसे आत्मज्ञानी संतों को वे अपना गुरु बनाते हैं, उनकी वे सेवा करते हैं। तो देव और दानव दोनों ने ही सोचा कि चलो हम उस आत्मज्ञान को प्राप्त करते हैं। दोनों ने ही कठोर तपस्या की ब्रह्मा जी की। ब्रह्मा जी प्रसन्न हुए और आए, और देव और दानव दोनों ने ही मांगा कि हमें वो तत्वज्ञान चाहिए, वो आत्मज्ञान चाहिए, वो ब्रह्म विद्या हमें चाहिए। ब्रह्मा जी ने काफ़ी कहा कि भाई ये सबके बस की बात नहीं है, बहुत बातें कही, पर उन्होंने कहा कि नहीं, हमें तो वो आत्मज्ञान ही चाहिए। देव और दानव दोनों ने ही मांगा।
तो ब्रह्मा जी ने फिर वही आत्मविद्या अहम ब्रह्मास्मि, वो ज्ञान देव और दानव दोनों को ही दिया। अब देवताओं ने तो शुद्ध मन से साधना की हुई थी, अंतःकरण शुद्धता, तो जब उन्होंने अहम ब्रह्मास्मि, वो सच्चित परब्रह्म परमात्मा स्वरूप, सच्चिदानंद स्वरूप, जिनसे ब्रह्मा विष्णु महेश इन्हें भी सृजन पालन एवं संहार करने की शक्ति जहां से प्राप्त होती है, वो परब्रह्म परमात्मा स्वरूप तुम स्वयं हो, अहम ब्रह्मास्मि। तो ये जब ज्ञान ब्रह्मा जी ने उन्हें दिया, देवताओं ने तो उसे पॉजिटिव वे में लिया कि भाई ये शरीर के बारे में उन्होंने नहीं कहा कि ये शरीर शरीर मैं शरीर ही ईश्वर हूं, मैं ही ईश्वर हूं, ये नहीं, जहां से ये वृत्तियां उठती है वो तत्व मैं हूं, ये शरीर मैं नहीं हूं, ये चित्त मैं नहीं हूं, ये मन मैं नहीं हूं, ये बुद्धि मैं नहीं हूं, ये अहंकार मैं नहीं हूं। तो देवताओं ने सूक्ष्मता से उसका और ज़्यादा मनन किया, चिंतन किया और मन और बुद्धि और शरीर को वे एक टूल की तरह यूज़ करने लगे। तो उसको, उस ज्ञान को उन्होंने सही तरीके से लिया क्योंकि वे सही पात्र थे। अब दानवों ने उसका उल्टा ही अर्थ ले लिया कि अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही वो ईश्वर हूँ, मुझसे ही ब्रह्मा विष्णु महेश उन्हें सृजन पालन एवं संहार करने की शक्ति प्राप्त होती है, मैं ही सर्वे सर्वा हूँ, खाओ पियो मौज करो, कल किसने देखा है, ऐश करो, क्योंकि भाई मैं ही तो ईश्वर हूँ, तो मुझे क्या किसी चीज़ का बंधन, फिर तो मैं ही सबसे बड़ा हूँ। तो उन्होंने शरीर को ही वो ईश्वर मान लिया। उस अहम ब्रह्मास्मि का अलग अर्थ, गलत अर्थ उन्होंने ले लिया और उसका और ज़्यादा उनका विनाश के मार्ग पर ही वो आगे गए। और ऐसा कहा जाता है कि ये जो मानसिकता है ना, आ, खाओ पियो मौज करो ऐश करो, कल किसने देखा है, इसी से फिर आगे चलकर पश्चिमी सभ्यता की शुरुआत हुई, ऐसा कहा जाता है। कहानी, अब आप इसको आप एक प्रतीकात्मक कहानी ले लीजिए, इसको सच मान लीजिए या काल्पनिक कहानी मान लीजिए, जो भी आप कहिए, पर इसका भावार्थ आप समझिए, इसकी भावना को आप समझिए कि ज्ञान मार्ग सबके लिए नहीं होता है। इसी कारण से पूजा पाठ हो, कर्मकांड हो, भक्ति योग हो, कर्म योग हो, ज्ञान योग हो, हठ योग हो, समत्व योग हो, अलग अलग प्रकार के जो योग बताए गए हैं, मार्ग बताए गए हैं, उन सब का अपना अपना एक अलग महत्व है। और इसी कारण से किसी भी परंपरा का, रीति रिवाज का हमें उतना ही सम्मान करना चाहिए और सबका अपनी अपनी जगह पर एक महत्व है। जैसे कि तीर्थाटन में हम बाहर अलग अलग तीर्थों में जाते हैं, हालांकि ईश्वर तो सर्वव्यापक है, वो तो सभी जगह पर है, हमारे हृदय में भी है और हमारी संस्कृति भी यही कहती है कि वो सच्चिदानंद परम परब्रह्म परमात्मा स्वरूप तो सब जगह पर है। पर फिर भी तीर्थाटन का भी अपना एक अलग महत्व है, क्योंकि जब हम अपने अहंकार को छोड़कर घर से बाहर निकलते हैं, जो हम चौबीसों घंटे भौतिक चीज़ों के पीछे भागते रहते हैं ना, चलो उससे हटकर कुछ दिन हम तीर्थ यात्रा के लिए एक सात्विक जीवन जीने के तरफ हम आगे बढ़ते हैं, तो थोड़ी देर के लिए हम भौतिकता से दूर होते हैं। जीवन में कहीं ना कहीं पर थोड़ी सात्विकता आती है। जब हम तीर्थ यात्रा के लिए जाते हैं, जब मंदिर में जाते हैं, तो वहाँ पर लाइन में लगना, वहाँ पर जो सेवादारी आदि होते हैं वे हमें जल्दी जल्दी चलो आगे चलो आगे चलो, थोड़ा धक्का आदि देते हैं। तो अपने जीवन में जो एक बहुत बड़ा हम घर में सेठ बनकर बैठे हुए होते हैं, अहंकार होता है कि भाई मैं भी कुछ हूँ, हाँ, मेरी इतनी बड़ी नौकरी, पैसे, इतना सब कुछ है। पर जब ईश्वर के दर पर जाते हैं तो कहीं ना कहीं पर हमें अपने अहंकार को ईश्वर के चरणों में समर्पित करना होता है। हालांकि मैं आजकल कई सारे वीडियोस वगैरह देखता हूँ, लोग ईश्वर के मतलब मंदिर में भी जाते हैं तो वहाँ पर भी उन्हें फाइव स्टार होटल जैसी सुविधाएं चाहिए होती है, <laughs> वहाँ पर भी उनको मान सम्मान चाहिए होता है। ईश्वर के दर पर जाने के बाद भी उन्हें मान सम्मान की आवश्यकता होती है। देखिए, मंदिर का जीर्णोद्धार, मंदिर की व्यवस्था सबसे बढ़िया हो, वो एक अलग विषय होता है, पर जब हम ईश्वर के दर्शन करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर अपने पूर्ण अहंकार को हम ईश्वर के चरणों में अर्पित कर दें। वहाँ पर अब अगर हमें कहीं पर थोड़ा सा अपमानित भी होना पड़े तो भी हमें अंदर से प्रसन्न होना चाहिए कि हम ईश्वर के दर पर आए, तो ये जो शरीर में थोड़ा सा अहंकार था ना, वो कम हो गया। और इसी कारण से कहा जाता है कि जो हम तीर्थाटन आदि करते हैं उससे हमारे पाप क्षीण होते हैं। पाप क्षीण मतलब कोई इधर उधर ऊपर बैठकर कोई हमारे पापों को नहीं धो रहा होता। हमारे मन में जो अहंकार है, मन की जो अशुद्धि है, जो भौतिकता के पीछे हम भागते हैं, उससे थोड़ी देर के लिए दूर होकर हम सात्विकता हमारे अंदर आती है। हम अपने अहंकार को ईश्वर के चरणों में थोड़ा सा वो अहंकार हमारा कम होता है। और ये जो मन की शुद्धि है उसको सबसे ज़्यादा महत्व हमारी संस्कृति में दिया गया है। तो जो भी Pooja Path, कर्मकांड आदि जो होते हैं, तीर्थाटन आदि जो होता है, भले ही उसे अध्यात्म मार्ग की सबसे शुरुआती सीढ़ियों में से कहा गया हो, पर उनका भी अपना एक अलग महत्व है। वहाँ पर कहीं ना कहीं पर हम अपने अहंकार को कम कर रहे होते हैं और ये मन की शुद्धि के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है। और फिर जब हम अध्यात्म के मार्ग में धीरे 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 प्रगति करते जाते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं, तब हमें ईश्वर संतों के चरणों में जाने की प्रेरणा देते हैं। जैसे कि रामकृष्ण परमहंस जी, Swami Vivekananda जी के गुरुदेव, माँ काली तो उन्हें दर्शन देती थी। तो एक बार माँ काली ने रामकृष्ण परमहंस जी से कहा कि अगर वो तत्वज्ञान, आत्मज्ञान जिसे सर्वोच्च कहा गया है हमारी संस्कृति में, वो अगर तुम्हें चाहिए तो तुम्हें गुरु ही करने पड़ेंगे। रामकृष्ण परमहंस जी ने कहा कि माँ, मैं तो रोज आपके दर्शन करता हूँ, मुझे क्या आवश्यकता है गुरु करने की। तो उस समय माँ काली ने कहा कि गुरु के बगैर वो आत्मज्ञान, वो तत्वज्ञान प्राप्त नहीं होता। ईश्वर भी जब धरती पर आते हैं तो वे गुरु चरणों में बैठकर ज्ञान प्राप्त करते हैं। और इसी कारण से जो गुरु भक्ति योग है, जो गुरु शिष्य परंपरा है, उसको हमारी संस्कृति में सर्वोच्च स्थान दिया गया है। गुरु को ईश्वर से भी ऊंचा कहा गया है। ऐसा कहा जाता है कि गुरु और ईश्वर दोनों हमारे सामने खड़े हो तो भी जो गुरु पूजा होती है, गुरुदेव की पूजा सबसे पहले करने के लिए कहा गया है। तो उसके बाद फिर रामकृष्ण परमहंस जी ने तोतापुरी गुरु की वे शरण में गए और उसके बाद उन्हें आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई और वही आत्मज्ञान रामकृष्ण परमहंस जी ने Swami Vivekananda जी को दिया। इसी प्रकार से संत नामदेव जी महाराष्ट्र के एक बहुत ही महान संत, एक बार संत ज्ञानेश्वर जी, संत तुकाराम जी, अन्य जो संत थे, उन्होंने संत नामदेव जी से कहा कि तुम तो अभी कच्चे घड़े हो, अभी पक्के नहीं बने हो, यानी वो आत्मज्ञान, वो ब्रह्म विद्या, वो अभी तुम्हें प्राप्त नहीं हुई है। संत नामदेव जी ने सोचा कि यार भाई मैं तो भगवान विट्ठल के दर्शन कर सकता हूँ, तो मुझे उस आत्मज्ञान की क्या आवश्यकता और मैं कैसे कच्चा घड़ा हूँ। तो भगवान विट्ठल से बड़ी ही विनम्रता से भावुक होते हुए उन्होंने पूछा कि मैं कच्चा घड़ा कैसे हूँ? तब भगवान विट्ठल ने संत नामदेव जी से कहा कि तुम ईश्वर के दर्शन तो कर रहे हो, पर अभी भी तुम्हें वो आत्मज्ञान प्राप्त नहीं हुआ है, और अगर तुम्हें वो आत्मज्ञान प्राप्त करना है तो गुरु की शरण में ही, ब्रह्मज्ञानी संतों की शरण में ही तुम्हें जाना पड़ेगा। और उसके बाद वे संत नामदेव जी विसोबा खेचर जी के शरण में गए और उसके बाद उन्हें आत्मज्ञान की प्राप्ति हुई। और संत नामदेव जी के जो वचन है उन्हें गुरु ग्रंथ साहिब जी में भी लिया गया है। तो दोस्तों, ऐसा जो ये आत्मज्ञान है जिसकी इतनी महिमा हमारे शास्त्रों में गाई हुई है, चाहे अष्टावक्र गीता हो, श्रीमद् भगवत गीता हो, या प्रभु श्री रामचंद्र जी को गुरु वशिष्ठ जी ने जो उपदेश दिया था वो जो ग्रंथ है योग वशिष्ठ महारामायण, इन सब में इसी आत्मज्ञान की, तत्वज्ञान की महिमा गाई गई है। तो ऐसा ये जो आत्मज्ञान है उसका अभ्यास जब Swami Vivekananda जी कर रहे थे, ऐसा कहा जाता है कि गुरु राम राम रामकृष्ण परमहंस जी ने Swami Vivekananda जी को ही केवल अष्टावक्र गीता पढ़ने के लिए दी थी, क्योंकि अष्टावक्र गीता सबके समझ में नहीं आती है, क्योंकि उसमें ये उच्च कोटि का आत्मज्ञान ही भरा हुआ है अष्टावक्र गीता में, वो सबके समझ में नहीं आती है। पर रामकृष्ण परमहंस जी ने Swami Vivekananda जी को योग्य पात्र समझकर उन्हें अष्टावक्र गीता का अभ्यास करने के लिए कहा था। तो वो आत्मज्ञान, अहम ब्रह्मास्मि, वो ब्रह्म परमात्मा स्वरूप मैं स्वयं हूँ, इस आत्मज्ञान के बारे में जब Swami Vivekananda जी अभ्यास कर रहे थे तो उन्हें एकदम से मन में वो ज्ञान का जो वैराग्य मन में आ गया और सोचा कि ये फिर पूजा पाठ आदि, कर्मकांड आदि, इनकी क्या आवश्यकता है। तो इसके बाद में Swami Vivekananda जी ने फिर घर में जितने भी भगवान और ईश्वर के आदि फोटो आदि थे उन सबको लिया और वे गंगा में बहाने के लिए चल पड़े। तो आश्रम के जो दूसरे शिष्य थे वे तुरंत रामकृष्ण परमहंस जी के पास में गए और कहा कि जो नरेंद्र है वे तो इस प्रकार से भगवान की जो फोटो आदि है वो तो गंगा में बहाने के लिए चले जा रहे हैं। तो रामकृष्ण परमहंस जी ने डांट कर तुरंत Swami Vivekananda जी को अपने पास बुलाया और उसके बाद में रामकृष्ण परमहंस जी ने Swami Vivekananda जी को यही बात सिखाई कि हर एक जो जिसे हम सीढ़ियाँ कहिए या परंपरा हो या पूजा पाठ आदि हो, सबका अपना अपना एक अलग महत्व है। ज्ञान मार्ग सबके लिए नहीं होता। पूजा पाठ हो, भक्ति योग हो, कर्म योग हो, इनका भी अपना अपना एक अलग महत्व है। भले ही ज्ञान योग कितना ही ऊंचा क्यों ना हो, पर इसका अर्थ ये नहीं होता कि हम भक्ति योग को कम आके, भक्ति योग का भी अपना एक अलग महत्व है। भक्ति योग के मार्ग से भी उस पूर्णत्व की स्थिति को, ईश्वर और मैं अलग नहीं है, वो जो एकाकार होना ईश्वर से, उस पूर्णत्व की स्थिति को भक्ति योग के माध्यम से भी प्राप्त किया जा सकता है। तो Swami Vivekananda जी के जीवन की ऐसी ये जो घटना है उसको मैंने बचपन में सुना था। और देखिए मैंने देखा कि कई सारे लोग तो मतलब बस एक कुतर्क करने के लिए ही ये संशय उत्पन्न करते हैं कि भाई ये कई अंधविश्वास को तो बढ़ावा नहीं देती, पर कुछ लोग शुद्ध हृदय से भी ये पूछते हैं कि भाई कहीं अंधविश्वास को तो बढ़ावा नहीं दिया जाता इन सब बातों के द्वारा, पूजा पाठ कर्मकांड जो आदि हम देखते हैं उसके माध्यम से। तो ये जो प्रश्न कई लोग शुद्ध हृदय से भी उनके मन में जो आता है उसके पीछे भी कारण यही है, क्योंकि देखिए हमारी संस्कृति हमें कर्मयोग को सर्वोच्च बताती है कि पुरुषार्थ से हम जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। पुरुषार्थ का महत्व भगवान श्री कृष्ण भी बताते हैं और हमारी संस्कृति तो हमें यह सिखाती है कि ईश्वर जीवन भर आपके साथ ही क्यों ना रहे हो, केवल साथ ही रहना ही नहीं, ईश्वर आपके मित्र और सखा ही क्यों ना हो, और केवल मित्र और सखा ही नहीं, ईश्वर आपका रथ ही क्यों ना हाँक रहे हो, ईश्वर आपके रथ के सारथी ही क्यों ना हो, फिर भी फिर भी आपके जीवन के दुख अपने आप ऐसे चमत्कार से वे दूर, चमत्कार से दूर नहीं होते हैं। उसके लिए स्वयं आपको ज्ञान की साधना करने की, ज्ञान की, विवेक की आवश्यकता होती है और ज्ञान के बगैर आपके दुख नहीं मिटते हैं। जैसे कि अर्जुन, भगवान श्री कृष्ण तो अर्जुन के साथ में ही थे, अर्जुन के सखा थे, मित्र थे, और केवल सखा और मित्र ही नहीं, अर्जुन के रथ के वे सारथी भी थे। फिर भी अर्जुन के दुख नहीं मिटे, अर्जुन का शोक, भय, चिंता ये दूर नहीं हुए। जब अर्जुन ने गुरु रूप में भगवान श्री कृष्ण को स्वीकार किया और जब वे विनम्रता के साथ, पूरी श्रद्धा के साथ भावुक होकर, आप मुझे ज्ञान दीजिए, मेरे भय, शोक, चिंता, विषाद को आप दूर करिए, ये जब अर्जुन ने कहा, उसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने जब उन्हें ज्ञान दिया गुरु रूप में, तब जाकर अर्जुन के जो भय, शोक, चिंता, विषाद है वो सब दूर हुए। और श्रीमद् भगवद गीता में भी भगवान श्री कृष्ण ने पुरुषार्थ की, कर्मयोग की महिमा बताई है। तो हमारी संस्कृति में तो बचपन से ही यही सिखाया जाता है कि भाई ईश्वर कहीं पर आसमान में ऊपर नहीं बैठे हुए, वे कहीं पर चमत्कार से हमारे दुख, चिंता, भय दूर नहीं करने वाले। अगर हमें जीवन में आगे बढ़ना है, हमारी भय, शोक, चिंता, विषाद को, दुखों को दूर करना है, तो उसके लिए हमें स्वयं ही पुरुषार्थ करना पड़ेगा। हमें ज्ञान के मार्ग पर ही चलना पड़ेगा। हमारा ज्ञान ही हमारी भय, शोक, विषाद को दूर कर सकता है। और इसी कारण से हमारी संस्कृति में स्वर्ग के सुख को तक सबसे तुच्छ कहा गया है। यत्पदम प्रेप्सवो दीना शक्राध्या सर्वदेवता अहो तत्र स्थितो योगी हर्षम नोपगच्छति। अष्टावक्र गीता में ये श्लोक आता है कि जिस पद की लालसा इंद्र आदि देवता भी करते हैं, उस आत्मपद में जो ब्रह्म विद्या तत्व ज्ञान जिसको सबसे ऊंचा क्या कहा गया है, उस आत्मज्ञान में स्थित होने के बाद भी आत्मनिष्ठ जो महापुरुष होते हैं वे उस पद में स्थित होने के बाद भी हर्ष को प्राप्त नहीं होते हैं, उन्हें कोई अहंकार नहीं होता, इतना उच्च वो आत्म तत्व का, ब्रह्म विद्या का पद प्राप्त करने के बाद भी। तो हमारी संस्कृति मृत्यु के बाद आपका कल्याण होगा, मृत्यु के बाद आपको सुख मिलेगा, मृत्यु के बाद आप स्वर्ग में जाएंगे, ऐसा ऐसी संकल्पना हमारी संस्कृति में नहीं है। आप जीते जी सुखी, स्वस्थ और सम्मानित जीवन जिए, ये हमारी संस्कृति सिखाती है। परंतु इसके साथ ही हमारी जितनी भी परंपराएं हैं उन सब का पालन करना, उनका संवर्धन करना भी उतना ही ज़्यादा आवश्यक है। और हम जो देवताओं की आदि पूजा करते हैं तो उसके माध्यम से हमारी जो भौतिक जो इच्छाएं होती है वे भी पूर्ण होती है। अब देवताओं की पूजा के बारे में श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्रीकृष्ण क्या कहते हैं वो मैं आपको पढ़कर बताता हूँ। सातवें अध्याय में भगवान श्रीकृष्ण ने इसका वर्णन किया है। तो भगवान श्रीकृष्ण श्रीमद् भगवद गीता के सातवें अध्याय ज्ञान विज्ञान योग में कहते हैं, सोलहवें श्लोक से आगे मैं पढ़ रहा हूँ। चतुर्विधा भजन्ते माम जनाः सुकृतिनो सुकृतिनो अर्जुन आर्तो जिज्ञासुरार्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। हे भरतवंशियों में श्रेष्ठ अर्जुन, उत्तम कर्म करने वाले अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु और ज्ञानी, ऐसे चार प्रकार के भक्तजन मुझको भजते हैं। तो चार प्रकार के भक्तों के बारे में भगवान ने यहाँ पर बताया है, अर्थार्थी, आर्त, जिज्ञासु और ज्ञानी। सत्रहवें श्लोक में भगवान कहते हैं, तेषां ज्ञानी नियत नित्य युक्त एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो ही ज्ञानिनो अत्यर्थमहम सच मम प्रियः। उनमें नित्य मुझ में एक ही भाव से स्थित अनन्य प्रेमा भक्ति वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम है, क्योंकि मुझको तत्व से जानने वाले ज्ञानी को मैं अत्यंत प्रिय हूँ और वह ज्ञानी मुझे अत्यंत प्रिय है। तो उन चार भक्तों में भी जो प्रेमा भक्ति के मार्ग पर है, जो ईश्वर को तत्व रूप से जानते हैं, उनको अति अति उत्तम भक्त भगवान कहते हैं। उसके बाद अठारहवें श्लोक में भगवान कहते हैं, उदाराः सर्व एवैते ज्ञानी त्वात्मैव मे मतम आस्थितः स ही युक्तात्मा मामेवानुत्तमाम गतिम। ये सभी उदार है, जो चार प्रकार के भक्त बताए वो सभी उदार है, परंतु ज्ञानी, जिस आत्मज्ञान की, तत्व ज्ञान की, ब्रह्म विद्या की मैंने बात की, उसको जिस ज्ञानी ने प्राप्त किया है वो ज्ञानी तो साक्षात मेरा स्वरूप ही है। मतलब वे अपने उस आत्म स्वरूप को जान गए हैं ना, तो इस कारण से भगवान कहते हैं कि ऐसा ज्ञानी तो साक्षात मेरा स्वरूप ही है, ऐसा मेरा मत है, क्योंकि वह मदगत मन बुद्धि वाला ज्ञानी भक्त अति उत्तम गति स्वरूप मुझ में ही अच्छी प्रकार से स्थित है। उस आत्म तत्व में, उस पर ब्रह्म तत्व में वो अच्छी प्रकार से स्थित है। उन्नीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं, बहु बहुनाम जन्म नामन्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति स महात्मा सुदुर्लभः। बहुत जन्मों के अंत के जन्म में तत्वज्ञान को प्राप्त पुरुष, तत्वज्ञान को प्राप्त पुरुष सब कुछ वासुदेव ही है। हर जगह वो परब्रह्म परमात्मा स्वरूप ही है। इस प्रकार मुझको भजता है वह महात्मा अत्यंत दुर्लभ है। इसके बाद बीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं, उन उन भोगों की कामना द्वारा जिनका ज्ञान हरा जा चुका है, वे लोग अपने स्वभाव से प्रेरित होकर उस उस नियम को धारण करके अन्य देवताओं को भजते हैं, अर्थात पूजते हैं। मतलब जो बाहर की भोग और कामना से जिनकी इच्छा होती है, बाहर की कामनाओं की इच्छा आदि जो होती है भौतिक, वे फिर उन उन देवताओं की पूजा करते हैं। यहाँ पर देवताओं की पूजा के बारे में भगवान कह रहे हैं, देवता, दैव, ग्राम देवता जो गण होते हैं ये अलग अलग होते हैं। तो देवताओं की पूजा के बारे में भगवान कह रहे हैं कि जो भोग और कामना आदि की जिनकी इच्छा होती है भौतिक, वे फिर उस इच्छा से उनकी पूजा करते हैं।
इक्कीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं, जो जो सकाम भक्त, सकाम मतलब किसी इच्छा से जो भक्ति करते हैं देवताओं की, जिस जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूजना चाहता है उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रति स्थिर करता हूँ। बाईसवां श्लोक, वह पुरुष उस श्रद्धा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किए हुए उन इच्छित भोगों को निसंदेह प्राप्त करता है। तो भौतिक इच्छा से भी अगर आप देवताओं की पूजा कर रहे हैं तो उसके माध्यम से भी ईश्वर आपकी भौतिक इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। आ, तो आगे तेईसवें श्लोक में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, परंतु उन अल्प बुद्धि वालों का वह फल नाशवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं और मेरे भक्त चाहे जैसे भी भजे, अंत में वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। तो आ, बाहर की जो देवताओं की पूजा आदि करते हैं भौतिक इच्छा से, वे उनकी इच्छा उनके लोगों को प्राप्त होते हैं और जो मेरा भक्त है, जो ईश्वर की, भगवान की आराधना करता है, वो ईश्वर के ही स्वरूप को प्राप्त हो जाता है, वो मुझको ही प्राप्त होता है, ऐसा भगवान कहते हैं। तो देखिए, देवताओं की पूजा के बारे में तो भगवान श्री कृष्ण ने अपने बाल लीला में ही बता दिया था। जब गोकुल के सभी लोग इंद्र की पहले पूजा करते थे तो भगवान श्री कृष्ण ने मना कर दिया कि क्या आवश्यकता है देवताओं की पूजा करने की, हमें तो निसर्ग की, पर्यावरण की पूजा करनी चाहिए। तो उसके बाद में इंद्र नाराज़ हो गए थे, फिर बहुत तेज़ बारिश आई और उसके बाद में भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को उठाया था। तो आ, अपनी बाल लीला में ही भगवान श्री कृष्ण ने इसके बारे में पहले ही बताया था कि निसर्ग की, पर्यावरण की, ईश्वर की हमें आराधना करनी चाहिए। इसके अलावा जो दैव होते हैं, भगवान शिव जी के जो गण होते हैं, उनकी भी पूजा की जाती है, जैसे कि Kantara Film में बताया गया है। और उन सभी परंपराओं का भी अपना अपना एक अलग महत्व है और उन सभी परंपराओं का जतन करना भी, संवर्धन करना भी हमारा कर्तव्य है। और उन सब से जो भी हम जिस इच्छा से हम जो आराधना करते हैं वो इच्छाएं भी हमारी उससे पूर्ण होती है। अब भौतिक इच्छाएं, उसके बाद में धीरे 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 भौतिक इच्छाओं से आगे बढ़कर, धीरे धीरे आध्यात्मिक मार्ग में आगे बढ़कर, भौतिक इच्छाओं से ऊपर उठकर हमें जो अलौकिक ज्ञान है, आत्मज्ञान है, उस मार्ग पर भी धीरे धीरे हमें आगे बढ़ते जाना चाहिए। तो दोस्तों, आशा है कि इस पूरे विषय के बारे में जितना भी मैं कुछ बता सकता था, जितना मैंने पढ़ा हुआ है, वो मैंने आपको बताने का प्रयास किया। अगर मुझसे कुछ गलती हुई हो तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। बाकी जो कुछ भी बातें मैंने आपको बताई है, इस पर आपके विचार क्या है मुझे अपने कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।